एक गांव रतनपुर में नरेश और उसकी पत्नी शीला और उनकी दो बेटियां नीमा और निकिता रहते हैं। निकिता शीला की सौतेली बेटी है। शीला और नीमा हमेशा निकिता को परेशान करते हैं।
निकिता, चलो जल्दी से, पहले जल्दी से चाय नाश्ता बना और उसके बाद घर का सारा काम ठीक से कर देना।
ठीक है दीदी, तबीयत ठीक नहीं थी, इसीलिए रात में नींद जरा देर से आई, सो उठने में देर हो गई।
तेरी सफाई मुझे नहीं चाहिए, जबान बंद करके हाथ चला। कल सवेरे 6 बजे उठ जाना, वरना तू अंजाम जानती है।
जी दीदी, उठ जाऊंगी। निकिता ने चाय बनाकर सबको पिलाई और सारे घर में झाड़ू से सफाई करती है। अरे नालायक, बैठ गई, जरा जल्दी से फूलों के बगीचे में पौधों को पानी दे, फूल चुनकर ला। निकिता बिना नाश्ता किए ही बगीचे में जाकर सिंचाई करने लगती है। उसी बगीचे में एक आम के पेड़ पर एक चुड़ैल रहती है। चुड़ैल मन ही मन सोचने लगती है कि आज इस लड़की को खाकर ही रहेगी। निकिता आम के पेड़ को भी पानी देकर उसके नीचे बैठ जाती है। उसकी आंखों से आंसू झरझर बहने लगते हैं। उसके सामने एक पका हुआ आम जमीन पर गिरता है और वो उसे उठा लेती है। खाओ खाओ, तुम आम खाओ, मैं तुम्हें खाऊंगी। निकिता चुड़ैल से जरा भी नहीं डरती है। ठीक है, मुझे खा लो, इस नरक की जिंदगी से तो छुटकारा मिलेगा। तुम्हारी आंखों से मोटे मोटे आंसू निकल रहे हैं, ऐसा लगता है कि तुम अपनी जिंदगी से तंग आ गई हो। हाँ, तंग आ चुकी हूँ, मुझे छुटकारा चाहिए। चुड़ैल को दया आ जाती है। तुम रोना बंद करो, मैं तुम्हारी मदद करूंगी। तुम्हें भूख लगी होगी, ये लो और ढेर सारे आम खाओ, मैं अभी आती हूँ। निकिता रोना बंद करके आम खाने लगती है। वहाँ घर पर शीला और नीमा बड़ी बेसब्री से निकिता का इंतजार करते रहते हैं। कहाँ चली गई नालायक, अभी तक नहीं आई।
वो देखो महारानी कैसे धीरे धीरे आ रही है।
अरे ये अक्ल की दुश्मन खाली हाथ कैसे आ रही है?
आने दो माँ, आज मैं इसकी अच्छी खबर लूंगी।
इसे इसकी माँ नानी सब याद आ जाएगी।
क्यों री, पिछली बार भूल गई क्या?
नीमा जैसे ही आगे बढ़कर निकिता की चोटी पकड़ने जा रही थी, वैसे ही निकिता ने उसे हल्के से छुआ और वो झटका खाकर जमीन पर गिर पड़ी। मेरी बेटी को गिरा दिया, तेरी ये मजाल! रुक जा नालायक, मैं तुझे बताती हूँ। शीला आगे बढ़ी और जैसे ही उसने निकिता को छुआ, उसे बिजली का करंट लग गया। वो नीचे गिर जाती है।
हाय राम, मर गई, मेरी कमर टूट गई, इसका सत्यानाश हो।
दोनों चुप हो जाओ, वरना ऐसा मजा चखाऊंगी कि बोलने लायक भी नहीं रह जाओगी।
अरे इस छोकरी की हिम्मत तो देखो, भीगी बिल्ली बनी रहती थी, आज उसके तेवर ही बदल गए।
इतने में दूसरी निकिता दरवाजे पर आकर खड़ी हो जाती है।
अरे बाप रे बाप, दो दो निकिता, मैं पागल हो जाऊंगी।
जब ये निकिता है
तो वो पहली वाली कौन है?
पहली निकिता बनी हुई चुड़ैल अपने असली रूप में आ जाती है।
मैं आम के पेड़ वाली चुड़ैल हूँ। तुम दोनों माँ बेटी का खेल पूरा हो चुका है। आज के बाद अगर निकिता को कुछ कहा या तकलीफ दी तो दोनों को आम के पेड़ में बांधकर ऐसी सजा दूंगी कि देखने वाले भी कांप उठेंगे।
हम इसे कुछ भी नहीं कहेंगे, इसका कहना मानेंगे।
कोई तकलीफ नहीं देंगे, इसे रानी बनाकर रखेंगे।
किसी को सताना नहीं चाहिए, वरना सताने का फल जरूर मिलता है।
जादुई पत्थर पारस। बंटी की माँ बंटी से कहती है, चलो बेटा दूध पी लो, जल्दी से पी लो। इसके बाद मैं तुम्हें एक बहुत अच्छी सी कहानी सुनाती हूँ। बंटी दूध की ग्लास हाथ में लेकर कहता है,
ठीक है माँ, कहानी शुरू करो।
माँ कहानी सुनाने के लिए बैठ जाती है। उनके पास पिंकी भी आकर बैठ जाती है। छोटा डॉगी शेरू भी दो पैरों पर चलकर आता है और पूंछ हिलाते हुए कहानी सुनने की तैयारी में बैठ जाता है। पिंजरे में बैठा हुआ मिट्ठू तोता भी बोलता है, मैं भी सुनूंगा कहानी, मैं भी सुनूंगा कहानी। कई साल पहले की बात है, एक गांव में हरीलाल नाम का एक किसान रहता था। वो बहुत गरीब था, लेकिन दिल का बड़ा अमीर था। वो हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए तैयार रहता था। उसके बड़े भैया ने उसे अलग कर दिया था। उसके पास ज्यादा खेत भी नहीं थे। उसने घर पर दो गाय पाल रखी थी और उनका दूध बेचकर किसी तरह वो अपनी गृहस्थी चला रहा था। उसके ऊपर जमींदार का कर्ज भी हो गया था। वो जंगलों में जाकर लकड़ियां काट कर ले आता था, उसे बेचता था। एक दिन हरीलाल की पत्नी ने कहा, अजी सुनते हो, इस तरह कितने दिन हम दुख भोगते रहेंगे। हमारे पास ना तो पहनने के लिए अच्छे वस्त्र हैं और ना ही घर में अच्छे सामान हैं। आपके भाई ने सोने चांदी में भी हमें हिस्सा नहीं दिया। तुम जितना कमाते हो उसमें से आधे से ज्यादा पैसे जमींदार का सूद भरने में चले जाता है। हम क्या खाएं और बच्चों को क्या खिलाएं? हरीलाल समझाते हुए कहता है,
अरे चुन्नू की मम्मी, तुम चिंता मत करो। भगवान के घर देर है लेकिन अंधेर नहीं। हमने किसी का भला क्या बुरा किया है? भगवान सब देख रहा है। वे एक दिन हमारा भला जरूर करेंगे। मैं चलता हूँ, पहाड़ों के पास से कुछ लकड़ियाँ लेकर आता हूँ।
हरीलाल पहाड़ों के ओर चल देता है। वो पहाड़ों के ऊपर चढ़ता चला जाता है। वहां लकड़ियां काटने लगता है। कुछ देर के बाद वो अपनी कुल्हाड़ी पास में रखकर आराम करने लगता है। कुछ देर के बाद वो अपनी कुल्हाड़ी की तरफ जैसे ही देखता है, चौंक जाता है। उसके लोहे की कुल्हाड़ी सोने की कुल्हाड़ी बन गई थी। उसकी कुल्हाड़ी के नीचे एक सफेद चमकता हुआ गोल पत्थर दिखाई देता है। वो अपनी कुल्हाड़ी उठाता है, उसे बार बार देखता है और मन ही मन बहुत परेशान होता है। साथ ही साथ वो उस चमत्कारी सफेद पत्थर को भी उठाकर अपनी जेब में रख लेता है। वो मन ही मन सोचने लगता है कि उसने पारस पत्थर के बारे में सुना था, शायद ये पारस पत्थर ही है जो भगवान ने असीम कृपा करके उसकी झोली में डाल दिया है। वो ऊपर देखते हुए हाथ जोड़कर भगवान को धन्यवाद देता है। वो कुल्हाड़ी को अपनी रुमाल से छिपाकर खुशी खुशी घर की ओर चल देता है। हरीलाल जैसे ही अपने घर पहुंचता है, अपनी धर्मपत्नी को आवाज देता है।
अरे चुन्नू की माँ, जल्दी दरवाजा खोलो।
क्या बात है, आज बहुत जल्दी आ गए? ये कहते हुए वो दरवाजा खोलती है।
अब जल्दी से दरवाजा बंद कर लो।
क्या बात है, आज कुछ अलग ढंग से बोल रहे हो?
भगवान ने हमारी सुन ली, अब हमारे दुख भरे दिन बीत गए।
चुन्नू की माँ खुशी भरे आश्चर्य से पूछती है, क्या हुआ? जरा खुलकर बताओ, इस कुल्हाड़ी को रुमाल में क्यों लपेटे हुए हो? हरीलाल ने कुल्हाड़ी पर लपेटे हुए रुमाल को हटाया तो उसकी धर्मपत्नी की आंखें आश्चर्य और खुशी से फटी की फटी रह गई। ये क्या, ये क्या, सोने की कुल्हाड़ी? हरीलाल जेब से सफेद चमकता हुआ चमत्कारी पत्थर भी निकालता है।
ये इसी पत्थर का कमाल है। जल्दी से वो लोहे की हंसिया ले आओ।
उसकी धर्मपत्नी लोहे की हंसिया लेकर आती है और उसी चमत्कारी पत्थर से स्पर्श कराती है। वो हंसिया भी सोने की हो जाती है। दोनों खुशी से झूमने लगते हैं। हरीलाल ने कुछ सोने को बेचकर जमींदार का कर्ज चुकाया। पूरे परिवार के लिए अच्छे कपड़े, सोने के गहने, कई जरूरत के सामान और खाने की वस्तुएं खरीदकर घर लेकर आता है। वो गरीबों और मजबूर लोगों की मदद करता है, बीमार लोगों का भी इलाज करता है।
हरीलाल अपनी धर्मपत्नी से कहता है,
भगवान के इस उपहार का हम दुरुपयोग नहीं करेंगे। हम शहर में चलकर कोई छोटा सा व्यापार शुरू करेंगे, लोग सेवा करेंगे। ईश्वर ने हमें एक नई राह दिखाई है।
हरीलाल अपने पूरे परिवार के साथ शहर में जाकर एक नया व्यवसाय शुरू करता है और एक नई जिंदगी की शुरुआत करता है। सीख: अच्छे कर्म और परोपकार का फल सदैव अच्छा होता है। हमें किसी भी वस्तु या मौके का दुरुपयोग नहीं करना चाहिए।